More than exam uncertainties, आपको किस चीज से डर लगना चाहिए? आपको अपने खुद के माइंडसेट से डर लगना चाहिए। You should fear your own attitude right now. बच्चों, आप पूरी तरह से इन एग्जाम इश्यूज में ट्रैप हो चुके हो, आप पूरी तरह से इनसे ट्रैप हो चुके हो और इसी वजह से आप अपनी पढ़ाई को उतने अच्छे से नहीं कर रहे हो जैसा आपको अब करना चाहिए। बच्चों, अगर आप इसी ट्रैक में चलते रहे तो दिन वो दूर नहीं है जब आपके एग्जाम्स आ जाएंगे और आप प्रिपेयर्ड नहीं रहोगे। Be honest to yourself, ask yourself this question, क्या आप रियलाइज कर रहे हो कि आप कितना टाइम वेस्ट कर रहे हो इन चीजों को सर्च करने में कि एग्जाम्स होंगे कि नहीं, एग्जाम्स की अनसर्टेनिटीज ये वो, आप बहुत अपना दिन का टाइम इन चीजों में वेस्ट कर रहे हो। क्या आप जस्टिफाई कर पा रहे हो? आपने इतनी मेहनत अभी तक की है, क्या आप उस मेहनत को जस्टिफाई कर पा रहे हो? क्या आप अपने पेरेंट्स के सैक्रिफाइसेस को जस्टिफाई कर पा रहे हो? क्या आप अपने पेरेंट्स की मेहनत को जस्टिफाई कर रहे हो? आस्क योरसेल्फ। किसी और से ऑनेस्ट होने की जरूरत नहीं है। Be honest to yourself. Are you studying all that much? Ask yourself कि क्या जितनी पढ़ाई आपको करनी चाहिए, क्या आप उतनी पढ़ाई कर रहे हो? बेटा, इंस्टीट्यूट डेफिनेटली पहले नवंबर 2020 में भी, जैन 21 में भी बिल्कुल सेफ एनवायरनमेंट में एग्जाम्स ले चुके हैं और अगर सिचुएशन अच्छी रही, अगर सिचुएशंस आपके लिए सेफ रही, तो विद फुल सेफ्टी वो आपके लिए एग्जाम्स लेंगे बच्चों। तो वो अगर आपके लिए ट्राई कर रहे हैं तो आपको खुद के लिए ट्राई करना है कि अगर एग्जाम्स हो गए तो मैं तैयार रहने चाहिए, मैं तैयार रहना चाहिए। तो बच्चों, आपको अपना बेस्ट देना है। ये बिल्कुल थॉट आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए, बिल्कुल टाइम वेस्ट करना छोड़ दीजिए। अब आपको अपना बेस्ट फुट रखना है, अपना हंड्रेड परसेंट देना है। जिस दिन भी कोई नोटिफिकेशन ICAI का आएगा आपको तुरंत इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। This is the most crucial time right now. This is your time to shine, this is your time to prove yourself. So बेटा, आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है और आगे बढ़ना है, because this is your time, your time to prove yourself. Ask yourself कि अगर इंस्टीट्यूट एग्जाम ले लेता है तो क्या आप उस एग्जाम में क्लियर कर पाएंगे? क्या आप अपना बेस्ट दे पाएंगे? Ask yourself, be true to yourself. If yes, you are in the right direction. If not, you need to work hard. You need to double up your efforts. This is not the right time where you keep your mind engaged in different things. Right now your focus should be, अगर exams होते हैं तो मैं किल कर दूंगा, मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से अपना हंड्रेड परसेंट देकर आऊंगा। आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है, आगे बढ़ना है। Ask yourself, be honest to yourself, and yes, don't get Don't get involved in these exam issues. Don't panic at all. Right now, your focus should be on becoming a CA, right? That is it for now. Have a good day. Bye-bye.